नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्यामवीर सिंह और इस समय आप देख रहे हैं हमारा चैनल Jaisalmer Ki Galiyan. दोस्तों, मसूद अजहर के मरने की खबर पूरी दुनिया में फैल गई है। वो जीवित है या मर गया ये तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन ये खबर कहां से वायरल हुई थी उसकी पड़ताल मैं ज़रूर कर सकता हूं। दरअसल भारत ने जब आतंकी कैंपों के ऊपर आक्रमण किया था तो कितना नुकसान हुआ है वहां पर, कितने आतंकी मरे हैं, कितने मदरसे डिस्ट्रॉयड हुए हैं, ये जानने के लिए जब दुनिया भर का मीडिया उन वहां तक पहुंचने की कोशिश की तो पाकिस्तानी आर्मी ने वहां तक नहीं जाने दिया। फिर जो मीडिया के लोग जो वहां पहुंचे थे, आसपास के जो गांव के लोग रहते हैं उनसे बातचीत की तो उनमें से एक गांव वाले ने बड़ी ही चौंकाने वाली खबरें दी हैं और वहीं से मसूद अजहर के मरने की खबर वायरल हुई। हुआ क्या था कि एक मीडिया वाला एक गांव वाले से बात कर रहा था तो उस गांव वाले ने बताया कि उस रात यानी 26 फरवरी को वो बालाघाट के अंदर बहुत बड़ा जश्न था और वो जश्न इसलिए मनाया जा रहा था कि जो पुलवामा में हमारे चवालीस सैनिक मारे गए थे और वो कह रहे थे कि हमारा मिशन सक्सेस हुआ है, हमने बहुत सारे इंडिया के जो सैनिक उनको मार दिया। इसी उपलक्ष्य में पूरे पाकिस्तान से बड़े-बड़े आतंकी वहाँ पर बालाघाट के अंदर बुलाए गए थे, उनको निमंत्रण भेजा गया था। और कहा जाता है जो हमारे कश्मीर के बॉर्डर पे जितने आतंकी कैंप हैं वहाँ से भी भारी संख्या में आतंकी उस पार्टी में एकत्रित हुए थे। बड़े-बड़े जैश के कमांडर थे और उसमें मसूद अजहर भी आया हुआ था। ये उस व्यक्ति ने बताया था जो बालाघाट से ठीक 17 किलोमीटर दूर एक गांव में रहता है। तो जब उससे जानना चाहा कि तेरे को ये कैसे पता है, तो उस व्यक्ति ने कहा कि मैं भी उसी कैंप में रात को था और मैं वहाँ पर खाना बनाने के लिए गया था और जब 2 बजे तक सब लोग खाना खा चुके थे उसके बाद मैं अपने घर को रवाना हुआ और मेरा घर बालाघाट से 17 किलोमीटर दूर है। तो मैं घर पहुंचा नहीं था, घर से थोड़ी दूर मेरा घर रहा था क्योंकि वहाँ पहाड़ी रास्ते ऊंचे नीचे हैं, तो पहुंचने में लगभग उसको 1 घंटा लग गया था। ठीक 3 बजे के लगभग उसने आवाज़ें सुनी थी कि जहाँ अभी पार्टी चल रही थी वहाँ ये आवाज़ें कैसी आ रही हैं। आवाज़ें इतनी खतरनाक थी, वो समझ गया कि हाँ ज़रूर कोई बम विस्फोट हुआ है। तो इतने बम बमों की आवाज़ें आ रही थी, फिर बाद में फाइटर प्लेनों की आवाज़ें आई, तो उसने ज़रूर समझ गया कि हाँ दाल में कुछ काला है। और सुबह जब वो उन कैंपों को देखने गया तो वहाँ आर्मी आ चुकी थी और उसको जाने नहीं दिया गया। तो उसी व्यक्ति ने बताया था कि रात को यहाँ पर पार्टी हो रही थी, बहुत बड़ी, नाच गाना भी हो रहा था, खाना लोग सब खा रहे थे और 2 बजे तक मैं वहीं पर था और वहाँ पर मैंने जो है मसूद अजहर उसको भी देखा था। वो कोई बीमार नहीं था, बिल्कुल ठीक ठाक था। और मैं तो अपने घर चला आया, लेकिन थोड़ी देर बाद वहाँ बमबारी हुई और वहाँ पर कितने लोग मारे गए। और उसको उसने ये भी बताया कि जो भी आतंकवादी आए थे बाहर से और रात को आसपास के गांव के लोग तो निकल गए थे दो बजे तक जो काम करने आए थे, लेकिन आतंकी वहीं पर सो गए थे और तीन बजे तक भी हो सकता है पार्टी चल रही है, कुछ लोग खाना खा रहे हों, तो उनमें मसूर जो मसूद अजहर है अब एक घंटे के अंदर वहां से भाग गया था या वहीं पर था, ये मैं कंफर्म नहीं कह सकता हूं, लेकिन वो आया था। हो सकता है कि वो तीन बजे तक वहां से नहीं गया हो और भारत ने जो बमबारी की थी उसमें वो मारा गया हो। अब उसकी खबर क्यों नहीं फैलाई, इसके पीछे पाकिस्तान का ये कारण है कि अगर पाकिस्तान ये कह देता है कि मसूद अजहर इस हमले में मारा गया तो कश्मीर के अंदर जितने आतंकवादी हैं एक ही दिन के अंदर सारे सरेंडर कर देंगे, क्योंकि उनका बहुत बड़ा नेता है और उसी के कारण वो सारा जो आतंकी संगठन है वही एकत्रित करते हैं, वही हमले करवाते हैं। इसीलिए उसकी खबर को, मौत की खबर को पाकिस्तान ने छुपा दिया। उसके बाद आखिर मरने की, मर गया है व्यक्ति तो आज नहीं तो कल उसके मरने की खबर तो देनी ही पड़ेगी। फिर सरकार ने ये प्लान बनाया कि क्यों ना हम इसको बीमारी से मरना बता दें। इसलिए पाकिस्तान के विदेश मंत्री ने एक मार्च को ये खबर फैलाई कि वो बहुत ही बीमार है और इतना बीमार है कि अपने घर से बाहर नहीं निकल सकता है। मरा हुआ व्यक्ति आखिर घर से निकल भी कैसे सकता है, वो तो मर चुका था। और दो या तीन दिन बाद उन्होंने सोचा कि हम ये कह देंगे कि उसकी किडनी फेल हो गई या कैंसर था और वो मर गया, और वो उसकी बॉडी को वहां से निकाल करके आर्मी अस्पताल ले जाया गया। वहां पर उसका कोई इलाज नहीं चल रहा था, बल्कि उसको फ्रिज में रख दिया गया था कि तीन चार दिन के बाद हम डिक्लेयर करेंगे ये बीमारी से इसकी मौत हुई है। लेकिन अचानक उस व्यक्ति ने जो ये बयान दिए कि वो मर चुका है तो पाकिस्तान की पोल खुलती नजर आ रही है। तो ये खबर यहीं से वायरल हुई। उस व्यक्ति ने बताया है कि जो पाकिस्तानी सरकार ये कह रही है कि असद महमूद जो बीमार है, बीमार नहीं है, बिल्कुल ठीक था और बमबारी में वो मारा गया है, ये बात सत्य है। और आज नहीं तो कल भी ये दुनिया के सामने आ ही जाएगी कि मसूद अजहर भारत ने जो आतंकी के खिलाफ कार्रवाई की थी उसमें उसकी मृत्यु हो चुकी है। ये बात बिल्कुल सत्य है। और उस गांव वाले ने जो सूचना दी है, इससे बड़ी सूचना कोई भी दे नहीं सकता है। और आपको बता दूं कि सच्चा इन हमारा भारत का इंटेलिजेंस देखिए, इनको पता था 26 तारीख को यहाँ पर एक पार्टी होने वाली है और सारे आतंकवादियों को अगर हम ढूंढ ढूंढ के मारते, चुन चुन के, तो शायद बड़ी देर लगती और हमारे को परेशानी होती। लेकिन किस तरह से सारे आतंकी एक ही जगह इकट्ठे हुए और भारत ने उनको बहत्तर हूरों के पास भेज दिया गया है, यह जहां उनकी सही जगह थी। तो इस प्रकार से भारत ने पुलवामा का जो हमला हुआ था उसका बदला इतना सटीक, इतना शानदार लिया है कि पूरा देश आज बहुत ही खुश है। तो बहुत ही खुशी की बात है, मसूद अजहर अब इस दुनिया में नहीं है और ये भी बात सत्य है कि वो भारतीयों ने वायुसेना के हमले में मारा गया था। और अब अपने दोस्त श्यामवीर सिंह को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।